नमस्कार, स्वागत है आपका NewzWorldIndia में। मैं हूं आपके साथ भारती सिंह। मथुरा के थाना गोविंद नगर क्षेत्र में मंगलवार की देर शाम असमाजिक तत्वों ने हमला बोल दिया। देर शाम 40 से 50 लोग एकत्रित होकर मसानी क्षेत्र स्थित आरएसएस कार्यालय केशव भवन पहुंचे, जहां उन्होंने एकाएक पथराव करते हुए कार्यालय पर हमला बोल दिया। बताया जा रहा है कि एक समुदाय विशेष के कुछ असामाजिक तत्वों के लोगों ने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सरस्वती कुंड मसानी स्थित विभाग कार्यालय केशव भवन पर पथराव करते हुए हमला बोल दिया। इस हमले में संघ कार्यालय पर मौजूद दो कर्मचारी चोटिल हो गए। हमले की सूचना मिलते ही संघ और भाजपा के पदाधिकारी कार्यकर्ता मौके पर पहुंचे। पुलिस के आने से पहले ही हमलावर वहां से भाग खड़े हुए। घटनाक्रम के अनुसार शहर के गोविंद नगर थाना क्षेत्र में कल्याण करोती के समीप आरएसएस का विभाग कार्यालय केशव धाम है। वर्तमान में यहां निर्माण कार्य चल रहा था। बताया गया है कि कुछ दिन से सड़क पर पड़ी निर्माण सामग्री चोरी हो रही थी। एक दिन पहले सोमवार को लोहे की सरिया चोरी हुई थी, जिसके चलते एक युवक ए के खान को पकड़कर पुलिस के सुपुर्द कर दिया गया था, जिसे पुलिस ने कुछ देर बाद छोड़ दिया था। मंगलवार की शाम समुदाय विशेष के करीब दर्जन भर युवक महिलाओं के साथ कार्यालय पर आए और पथराव करना शुरू कर दिया। अचानक हुए इस हमले से वहां मौजूद सोनू और पवन गुर्जर चोटिल हो गए। उन्होंने घटना की जानकारी संघ और भाजपा के बड़े नेताओं को दी। घटना के संबंध में संघ के पदाधिकारी डॉक्टर संजय द्वारा तहरीर दी गई। मौके पर डॉक्टर कमल कौशिक, अमित जैन एवं भाजपा महानगर अध्यक्ष विनोद अग्रवाल, राजू यादव, शिव कुमार, बलराम आदि पहुंच गए। आरएसएस कार्यालय पर हमले की सूचना से पुलिस में हड़कंप मच गया है। हिंदुवादी नेता अमित जैन ने आक्रोश व्यक्त करते हुए कहा कि ऐसी घटनाओं पर पुलिस को लापरवाही नहीं बरतनी चाहिए। घटना के संबंध में सीओ सिटी वरुण कुमार ने घटनास्थल का निरीक्षण करते हुए उपरांत बताया कि मामले में थाना गोविंद नगर में मुकदमा दर्ज कर लिया गया है। दो दोषियों को अरेस्ट कर लिया गया है, बाकी की पहचान कर गिरफ्तार करने का प्रयास किया जा रहा है। फिलहाल इस रिपोर्ट में इतना ही। जुड़े रहिए NewzWorldIndia के साथ। धन्यवाद।